Kranti Odisha में आपका स्वागत है। Bhediya aur saras की कहानी। एक जंगल में एक भेड़िया रहता था। वह एक दिन एक शिकार करके उस जानवर को खा रहा था। खाते खाते उसके गले में एक हड्डी अटक जाती है। बहुत कोशिश करने के बाद भी भेड़िया अपने गले से उस हड्डी को नहीं निकाल पाता है और उसकी स्थिति बहुत ज़्यादा बुरी हो जाती है। अब वह बहुत परेशान हो जाता है। तभी उसे सामने एक saras दिखाई देता है। उसकी लंबी चोंच देखकर भेड़िया उस saras से मदद मांगता है। पहले तो सारा बहुत ज़्यादा डरा हुआ सा रहता है, क्योंकि उसे एक भेड़िए की मदद करना अच्छा नहीं लगता है। लेकिन जब भेड़िया उससे बोलता है कि तुम मेरे गले में फांसी हड्डी को निकालो, मैं तुम्हें इनाम दूंगा, तो इस पर saras को लालच आ जाता है और वह भेड़िए की गले की हड्डी को अपनी लंबी चोंच से निकल देता है। हड्डी निकल जाने के बाद भेड़िया वहां से जाने लगता है। यह देखकर saras कहता है, मैंने तुम्हारे गले की हड्डी निकाली है, मेरा इनाम कहाँ है? यह सुनकर भेड़िया saras से कहता है, तुम्हारी गर्दन मेरे गले से सुरक्षित बाहर आ गई है, यही तुम्हारा इनाम है। इस बात से saras को बहुत दुख हुआ। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें कभी भी स्वार्थी लोगों के साथ नहीं रहना चाहिए। जिस व्यक्ति का कोई आत्मसम्मान नहीं होता है, उसकी सहायता करने पर बदले में किसी भी तरह के लाभ की अपेक्षा ना करें। सीख। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि यदि हम किसी भी मुसीबत का सामना बिना घबराए मिलकर।